हेलो एवरिवन इंडिन जूडिशल सर्विस में आप सभी का स्वागत है आज की जो वीडियो है ये भारती राष्टी आंदोलन का पार्ट टू वीडियो है इसमें जो है हम लोग कोश्चन नमबर फिफ्टी वन से लेकर हंडेट तक कवर करेंगे जिनों ने भी प्रिवियस नहीं देखाया उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों को सेयर कर सकते हैं चली सुरू करते हैं यहां पर कोश्चन नमबर फिफ्टी वन राष्टी अंदो बहरती राष्टी कॉंग्रेश की अध्याष्टा की थी अगले परसंद पर आते हैं निम लिकित में से किस अधिवेशन में कॉंग्रेश ने पहली बार रियासतों के प्रति अपनी नीटी घोसित की तो यहां पर जो है और आपने नाकपुर अधिवेशन घयाः सित की थी यह नागपूर अधिवेशन में किये तो यहां पर option A सही हो जाएगा नागपूर अधिवेशन नीचे उन वेक्टियों की सुची दी गई है जो भारती राष्टी कॉंग्रेस के अध्याच हुए तद अनुसार उन्हें क्रम बद कीचिया और नीचे दिये गए कूट का उपयोग कर अपना उत्तर चुनिये तो पहला यहां पर option है महात्मा गांदी जी दूसरा जवालान ल स्कॉबृस इनोंने जो अद्यच्ता की थी उसके नंबर टू पे आते है το सरोजनी नाइड जी जैने उन्नीशक Nahidu क Advis जीन जो रंश्यौधष की boils राफ़ Ci से क्यों ने लिफ्ट की थी कैसी की में इन्पष्जी यह इन्होंने च्यूब कर और उल्वात बिर नहिं और त्म तो हम लोग कर्म बिला लेते हैं पहला वन हो जाएगा दूसरा फोर हो जाएगा तीसरा जो है तुभ थरी यानि वन फोर टू थरी तो यहां पर ऑप्षन हमारा सी सही हो जाएगा अगले प्रस्ञ्ट सब्सक्राइए अगले प्रस्म्न पर विचार कीजिए तो भारती राष्टी कॉंग्रेस का प्रफम अधिवेशन कलक्त्टा में हुआ हो है झालै यह संधुक्त All सही है और अगला है भारतिराश्टी कॉंग्रेस तथा मुस्लिम लीग दोनों ने लखनव में 1916 के अधिवेशन तथा लखनव समझोता संपन हुआ उप्यूत कथन में से कौन सा सही है तो यह भी एकदम सही है जो लखनव अधिवेशन हुआ था इसी में जो है मुस्लिम जन्गन्मन यानि हमारा राष्टिय गान जो है पहली बार किस अवसर पर गाया गया था तो हमारा जन्गन्मन जो है वह पहली बार जो है ऑप्शन सी है यहां पर भारती राष्टिय कॉंग्रेस के अधिवेशन 1911 में गाया गया था तो जन्गन्मन कॉंग्रेस के अधिवे स्धेशन हैं तो जो हमारे डॉक्टर यम ए अनसारी हैं नांसिक अध्यष्टा kun उने मद्णा साधुष्टा ॖ लाहोज़नी न dislike कुंछनी Wow ग्रतों खेखा खेखा तो यह हो जाएकonge हैंगे संदर और सब्सक्षा करते तो जो हैं इन्होंने हरीपूर बहुती प्रसिद्ध यह सम्मिलन रहा था हरीपूर गांडी जी और ने कुछ भी मत्वेद हो गया था तो यहां पर ऑप्षन वन ho जाएगा तो यहां पर हमारा जो अंसर बनता है प्रफम अद्यच महिला अद्यच नहीं थी तो अच्छा कौन थी इसको पहले वीडियों बता चुके हैं इसलिए अगर आप लोग को नहीं मालूम तो प्रीवेस वीडियो देख लीजिए अगर मालूम है तो कमेंट बॉक्स पर जो है इसको जरू दीजेगा तो ठीक है तो य जब वो अद्यच बने तो वो जेल में थे अगला ओप्सन सी है एलन एक्वा एक्वेवियन हुम यानि की एयो ह्यूम जो है प्रतम बिटिस नागरिक थे जो कॉंग्रेस के अद्यच बने ये भी गलत है तो यहां पर जो है वो अद्यच नहीं बने थे वो सिक्रेटरी बने तो यह उप्सन सही नहीं है अगला है एलफरेट बेव एलफरेट बेव नाइंटीन सोरी एटीन नैंटीफोर में कॉंग्रेस के अद्यच बने थे यह एकदम सही है तो यहां पर ऑप्संड टू और ऑप्सन फोर सही है तो यानि हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्सन भी कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में प्रसिद्र लखनव समझोता हुआ इस पर अभी देखिए प्रीवेस कोश्चन आ चुका है तो उनका जो समझोता हुआ था लखनव अधिवेशन यह 1916 में हुआ तो हमारा आंसर ऑप्सन दी हो जाएगा अगले प्सन पर आते है कॉश्चन नमर 59 1916 में भारती राष्टी कॉंग्रेस के लखनव अधिवेशन की अध्यच्छता की थी तो यहां पर एसी मजूंदार जी है ऑप्सन दी यहां पर सही है इन्होंने 1916 में अध्यच्छता की थी अगले प्रसंट पर आते हैं कॉश्चन नमर 60 दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांफरेंस और इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय में अपने अधिवेशन को आयोजित किये था तो 1916 का जो अभी तो हम लोग इस पर करी चुके हैं अध्याच्छ मजूंदार एसी मजूंदार जो है रहे हैं तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा हमारा वो लखनव हो जाएगा क्योंकि लखनव में ही यह समयलन हुआ था जिसमें मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल अस्थाई रूप से जुड़ गए थे तो बिटिस सासन के दोरान बिहार को एक अलग प्रांत का दरजा किस वर्स दिया गया तो यहां पर बिटिस सासन के द कोशनों में आ चुका है PCS में आ चुका है आतंक वादी सब्यों किया गया तो अतिवादियों और उदारवादियों के पुनर मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख सिल्पी निम्न में से कौन थे तो यह बहुत ही अच्छा कोशन है तो इन दोनों को मिलाने में सबसे बड़ा संद्व स्ब्सक्राइब कर आए तो आपसंन हे हमारा यहां पर सही हो जाएगा कोशन नमबर 63 वस 1916 में मुस्लिम लीग के मद्द किसने समझता कर वाया तो 1916 में जो कॉंग्र स्कीम समझा कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मद्द जो सम्झा था वह बाल गंगा धर तिलग यहां भी हो जाएगा ठीक है कॉश्चन नंबर 64 कॉंग्रेस के 1916 के लखनों अदिवेशन में कौन सा मुख्य दूर गामी परिणाम वाला निर्ने लिया गया तो यहां पर जो मुस्लिम लीग की प्रथक निर्वाचन छेत्र की जो मांग थी उसको सिरकार कर लिया गया तो यह यहां पर हम यहां पर सबसे महत्व पूर्फ चत्रिट यहां पर यह यह ही हमारा सही है कंग्रेस और मुस्लिम ली तो यहां पर आप्शन ए सही हो जाएगा नेक्स आते हैं 65 में कॉंग्रेस ने प्रथम बार मुस्लिम समधाय के लिए प्रथक निर्वाचन स्विकार 25 स्विकार की वैब वर्स था तो वैब वर्स कौन सा था 1916 तो यह हमारा आप्शन भी हो जाएगा बारतिय नेशनल इंडियन नेशनल कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच मतैब मतैक का काल निमन में से कौन सा दर्सित किया जाता है तो हम लोगों ने अभी यहीं पर देखा था तो यहां पर जो अंसर हो जाएगा 1916 से लेके 22 तक तो यहां खिलाफत अंदोलंद और वह जो है गोरगपुर के चौरी-चौरा कांड होने के बज़े से गांदी जी ने बापस ले लिया था अंदोलन चलिए आगले क्वेशन पर आते हैं 67 67 कहता है निमन में से 1916 के लखनू के कॉंग्रेस अधिवेशन के विसे में असत्य है तो कौन से असत्य है अंभिका चरण मजूंदार द्वारा ही इसकी अधिचता की गई थी तो आपसन यहां पर हमारा अंसर हो जाएगा यह असत्य है यह बलकि यह सही बात है कि कॉंग्रेस का जो लखनो अधिवेशन था उसकी अधिचता अंभिका चरण मजूंदार के द्वारा की गई थी अगले देख लेते यह भी इंपोर्टेंट इनको याद रहेगा इस अधिवेशन में उदारवादियों और उगरवादियों के बीच पुनाय मेल हो गया यह भी बहुत अच्छा तत्त थे यहां पर मात्मा गांदी ने पहली बार चंपारन के किसानों की समस्याओं से अवकत कराए गया तो यह दोनों ही चीजे जो है यह तत्त इंपॉर्टेंट हैं यह एकदम सही हैं यह यहां पर गलत था कि मजुंदाजी ने अदिश्टा नहीं किये उन्होंने ही अदिश्टा इसकी की थी तो अगले कुश्चन पर आते हैं कुश्चन नमबर 68 निमलिकित भारतिये राश्टिये महत्मगांदी को चमपारण के किसानों की समस्या से अफगत कराया गया तो यह अभी अभी निमलिकित मेंसे किस ने 1904 से लगातार भारत को स्वसासन देने पर बल दिया तो स्वसासन देने पर बल जो है वो दादा भाई नौरोजी जी ने दिया था तो 1904 से इन्हें हम लोग बहुती फेमस नामें इनका ग्रांड ओल मैं भी कहा जाता है भारत का तो इन्हों नहीं दिया था अगले पैसन है 70 निम्न में से कौन उग्र राष्टवाद के उल्लेखनी नेताओं में से नहीं है तो यहां पर नहीं था तो कौन नहीं था देखते ह है तो गोपाल के लिए विपिन चंद्रपाल लोकमान तिलक और लाला लाजपत राय तो यहां पर गोपाल के लिए यह उग्र से नहीं थे यह बहुत ही साम नरम दल से थे यह समंदित तो ऑप्सन ए हमारा सही हो जाएगा अगले कुशन पर आते हैं 71 अधिकतर नरम पंथी आते तो जो नरम पंथी नेता थे वह अधिकतर सहरी च्षेत्रों से तो जहाँ पर आंसर जो नरमदल के नेता थे वह सहरी स्छेत्रों से समंदित थे Log prose li मनन था कि बस वो हमारी मांगों को माल लिया कर जिससे जनता के हित हो सके तो यह रजा मंद करने के इनकी जो पद्दती थी आंदोलन करने की मनाने की तो बिंती करने की तो यह पद्दती गोलों अपनाते थे यह option D B हमारा यहापर सई हो जाएगा question number 73 निमलिकित में से किस गरम दल और गरम दल तो कौन सा वो आंदोलन था जिसके करने यह हुआ तो यह जो था सुदेशी आंदोलन की करने ही ऐसा हुआ अगले परेंट पर आते हैं निमलिकित में से कौन उगरपंथी नहीं था तो उगरपंथी यहाँ पर option है बाल गंगा तिलक मदनलाल उदम सिंग गोपाल के संगोखले हम लोग से पहली चाचे कर चुके गोपाल के संगोखले यह मनरम पंथी थे यह उगरपंथी नहीं थे कोकिनल निमलिकित कों सzekना हैं को कौन एक सदेशी समर्थक अरविंद घोष सुदेशी के समर्थक dublin कोशन नंबर 76 निमलाकित मेंसे कौन मद्ध मारगी नहीं था जिनको नरंग के मानते हैं वो मद्ध मारगी माने जाते हैं तो यहां पर नहीं था तो यहां पर देखिए गोपाल के कुकले बाल गंगादर तिलक एक उओ हूं मदन महण मालवी यह यहां पर कोशन अप्सटन 20 ही होजाएगा मतन जूआए बाल गंगा धर तिलक थे यह मध्यमारगी मध्यमारगी नहीं थे मिला अंशन नावहत में निम्नीर में रिपेंव किसको नरम aer मá partial दार पर नहीं मैं जाना जाता तो जो साकुछ तिलक को नरंदौल के तौर पर नहीं जाना जाता बाकी दादा भाई नरो जी गोपाल के सुन गोखले और एम जी राना जी यह सब नरंदौल के नेता थे कोशन नमबर 78 महाराष्ट में गड़पती पर्व बहुत ही महत्रपुन प्रस नहीं है पर्व का स्रीगरेश किया था तो महाराष्ट में गड़पती बर्व और सिवाजी दो चीज़ें इन्होंने शुरू की थी किन्होंने शुरू की थी बीजी तलिक यानि बाल गंगादा तलक दारा इसको फूरू किया गया था तो अपोशन हमारा अंसर होजाएगा नहीं वासंती का जनक कहा था बहुत ही अच्छा नहीं है तो बाल गंगादा तिलग को वेलेंटाइन शिरोले असांती का जनक कहा तो option हमारा C हो जागा यहां पर आगले question पर आते है एटी वीजी तिलक को सजा के पस्चात निम्लिकित में से किसने दया ठीक है यानि दया वकालत दया वकालत मतलब मर्सी तो कि ती और कहा था कि क्या कहा था उन्होंने जिसने विए मतलब मर्सी पिटिशन फाइल की थी उसने वाल गंगा तरह ने कुछ कश था तो क्या कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिल चस्पी है मानि इससे यह पता जलता है कि तिलक जी जो थे वो संस्कृत के ग्रिद्वान भी थे तो यह बात किस ने कही थी यह बात मैक्स मूलर ने कही थी तो ऑप्शन B हमारा सही हो जाएगा यहां पर जो मर्सी पिटीशन बाल गंगादा तिलक के लिए फाइल की गई थी वह मैक्स तो छे बर्स के लिए बाल गंगाधर तिलग को 1908 में जेल पे भेज दिया गया पुछ नमबर 82 निमलिकित में से किसने महराष्ट में गड़पती उत्सब का ऐसा काया कल्प किया कि वह एक राष्टी उत्सब हो गया और उसका स्वरूप राजनेतिक हो गया यह पुछ बहुत ही अच्छा है और इसके हम लोग ठोसी चाचा कर चुके हैं अभी तो यह सब किसने किया तही गड़पती उत्सब के लिए बाल गंगा धर थिलग जी ने इसको राष्ट्य उत्सब के रूप में मनाने को आगे को साहित किया और यह आगे से राष्टी उस सब के तौर पर मनाया जाने लगा तो ऑप्शन डी हमारा यहां पर सही हो जाएगा अगले पर आते हैं क्वेश्च नमबर 83 किसने भारती राष्टी कॉंग्रेस पर प्राथना याचना तथा विरोध राजनीती करने का आरोप लग आया तो इस चीज को किस ने लगाया था बाल गंगा था तिलक ने इस चीज का विरोध किया था और इसका आवरोप लगाया था कॉंग्रेस के ऊपर question number 84 84 कहता है यहाँ पर महत्मा गांदी ने बल्लब भाई पटेल को सरदार की उपादी उनकी बड़ी संगठन छमता के कारण किस आंदोलन में दी थी तो यहाँ पर जो महत्मा गांदी जी उन्होंने सरदार किया सबसे पहली बात तो बल्लब भाई पटेल जी को जो सरदार बल्लब भाई पटेल कहा जाता है तो सरदार की उपादी महत्मा गांदी जी द्वारा दी गई थी और यह किस में दी गई तो यह बार्दोली के जो किसान सत्यागर अंदोलन था उसमें दी गई थी तो option B हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा question number 85 निमलिकित में से कौन सा नेता कॉंग्रेस के गरम दल से सम्मंदित था तो यहाँ पर अर्विंद घोस दादा भाई नौरों जी वीजे घोकले और यस एन बनर जी तो यहाँ पर जो गरम दल का नेता है ये अर्विंद घोस तो अर्विंद घोस जो थे वो गरम दल के नेता थे question number 86 निम्लिकित मेंसे कौन उग्र राष्टबादी एता नहीं था तो उग्र राष्टबादी नेजा जो है हमाई देगे विपेंच अंदरपाद ये उग्र थे जीवी तिलक ये भी उद्द थे लाला लाज पत्रा ये भी उग्र थे और जीवी गोखले तो गोपाल के गोखले जो है वो यहां पर उग्र नेता नहीं थे तो option D यहां पर सही हो जाएगा question number 87 भारती राष्टिय अंदोलन नरम पंतियों के प्रभाव धीन प्रभावा धीन आया तो यहां पर भारती राष्टिय अंदोलन निम्लिकित मेंसे कौन भारती राष्टि कॉंग्रेस के में उदारवादियों से जुड़ा नहीं था तो उदारवादियों में हमारे फिरोसा महता यह भी नरम पंति उदारवादी थे दादा भाई नौरोजी यह भी उदारवादी थे और गोपाल करस्न नमीर घे νाइन भारतिये मुसल्मान सामानर रूप से उप्रवादी आंदोलन की और आकर्सित नहीं हुए इसका कारण था तो यह श्राव नहीं कि हिंदू अतीत का राग अपनाने की निता थे वह फिंदु अतीत को ज्यादा मतलब उसको महत्व देते थे जैसे गड़पती पर मराना और यह सब चीजें तो वह धर्म को ज्यादा प्रोसाइट करते थे उसके बारे में बताते थे हमां यह इस्तिहास के बार अधि नीन में महात्मा गंदी हं में बत आए के साथो हैं महात्मा गंदी के साथ उन्हों ने भी debt Арm को वी निता मुसल्मान निता ने उठाई तो यहां पर मुसल्मान ने सौकत अली जी ने जो है महत्मा गांदी जी के साथ में बाल गंगा था तिलक की अर्थी को उठाया तो आप्शन ए हमारा यहां पर सही हो जागा कोश्चन नमबर 91 भारत के सुतंता अंदोलन के प्रारंब लियर्षे कर बिदेशज वस्तूओं उत्पादन को बढ़ाना नहीं अगला है सम भधानिक साधन या या चिकाओं के इस्थान पर आक्रामिक साधनों से स्वसासन प्राप्त करना तो यहां पर जो उग्रवादी नेता थे वो इसी चीज को महत्त देते थे यानि यह जो है कि मतलब देशी वस्तों को बहिसकार करना और देशी वस्तों का पादन बढ़ाना यह सब जो है नरम दल के नीतियां थी परंतु जो गरम दल था वो यह कहता था संब्धानिक साधन साधनों और याचनाओं से कुछ नहीं होता हमें आक्रामक साधनों का और उप्सन कारण इसका उन्होंने धर्म का राजनेतिक अस्त्र के रूप में प्रियोग किया तो पहली बात तो बाल गंगादर तिलग जी जो है वो संप्रदाइकता वारी बिलकुल भी नहीं थे वो कभी भी धर्म और उन सब आपस में टकराव कराने का उनका कभी कोई उ यहां पर आर जो कारण है वो सही है के अहां पर आते हैं अग्र कैरिक मनशार नमर नम्निमें से किस उलाला लाज्पत राय अपना राज नहीं ते गुरु छुना तो लाला लाजपत राय ने देखिए यहाँ पर गैरी बालडी नहीं इनको नहीं चुना विवेका नन जी को नहीं दादा भाई नौरो जी और मैजनी यस मैजनी को जो है लाला लाजपत राय ने अपना राजनेतिक गुरू चुना कोशन नमबर 94 कहता है यहां पर सेरे पंजाब नाम से बहुत ही इंपॉर्टन कोशन नहीं है सेरे पंजाब नाम से इनमें से कौन महसूर है तो सेरे पंजाब नाम से लाला लाजपत राय जी महसूर है यहां पर सेरे पंजाब कोशन नमबर 95 बारती रश्टी कॉंग्रेस को कि इसने भीख मांगने वाली संस्था यानि Begging Institute कहा था तो मात्म जो है यहां पर जो है जीवी तिलक यानि बाल गंगादर तिलक जी ने कॉंग्रेश को भीख मांगने वाली संस्था कहा था क्योंकि यहां पर नरम दलों का बहुत ही प्रभाव था और वहमेशा याचना अंग्रेश से करते रहते थे कि हमारी मांगों को मान लिया जाए कर ले जाए उसके कोई कठोर सक्त कदम नहीं उठा थे इसलिए उन्होंने भ बंगाल विभाजन यस यस यानि 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन हुआ था तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा अगला देखते हैं यहां पर क्या ऑप्शन दादा भाई नौरोजी की कोस्टना भारति राश्टी कोंवेश की लक्ष की सुलाज नहीं यह भी नहीं नन ढुलन है यह यह 7 अगस्त 1905 यानि यहां पर सई रहा है साथ अगस्त 1905 को बंग भंग विरोधी अनदोलन ँकी यह गया मतलब है यहां Bंगाल को भंग करने की विरोध में जो अंदोलन किया गया हमारा क्योंक्त बंगल बागों की बih देए गया था तो उसके विरोध म में तो यह option भी यहां सही हो जागा साथ अगस्ट उन्यूस्ट पाँच नमबर 98 निम्लिकित में से बाद में क्या हुआ तो देखिए यहां देख लेते हैं लोग कौन सी चीज कब हुई है तो पहले यहां पर जो है सबसे पहले हम लोग option A देखते हैं तो हडप नीती जो है य कहा जाता है इसे तो यह 1848 में 1848 से लेकर 1856 तक रही है अठाशो सब्तावन की फिर क्रांती हो गई उसके बाद फिर यह नीती समाप्त कर दी गई यहां पर तो यह चीज यहां पर वह स्थाई बंदोबस जो है वह 1793 मिलाया गया तो इस थाई बंदोबस जो था वह 1793 मिलाय गया और जो सहायक संधी हुई थी साइक संधी यह 1798 सायक संधी गुलाने वाले कौन थे यह लाड बेले जली थे बेले जली और इनंहों सबसे औंत में हम लोग का यहां पर है बंगाल शुक कर चुक अंप ba इस प्रสंब के अनुसार सबसे बात में किया हूँआ तो सबसे बाद में यहां पर बंगाल विभाजन क्योंकि हरप निती जो है डॉक्रिन ओप लैप्स डालोजी के द्वारा यह 1848 से 56 थी और इस्थाई बंदोबर 1793 में आया सहायक संदी जो है लाड बेले जली द्वारा यहां पर 1798 से लेकर 1805 तक रही तो हमारा यहां आंसर हो जाएगा 1905 बंगाल विभाजन ऑप्शन B क्कुश्चन नमबर 99 तो निम्लिकित वर्गो मेंDS से कौन 1905 में सुदेशी आंदोलन से मुक्तव अप्रभावित रहा तो सुदेशी आंदोलन से मुक्तिया कौन यहां पर आप्रवावित रहा तो इस परसंद में जो है सुदेशी आंदोलन में तो यहां पर क्रसक और मुसल्मान तो सुदेशी आंदोलन में क्रसक और मुसल्मान दोनों ही जो वेक्ति हैं वह आप्रवावित रहे तो हमारा यहां पर हंड्रेड बंग भंग के लागो होने की तिथी 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल में किसके सुझाब पर राखी दिवस के रूप में मनाया गया तो यह जो है रभिंदर नाठ टाइगोर जी के द्वारा इसको सुझाब दिया गया कि बंग बंग इस तिथी को राखी दिवस के रूप में मनाया गयाओ इन्येये के सुझाब पर पयसंतेंगे तो आप इसे like कर सके हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिये तैंक यू वर बाजूटियों स nies